Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम एक स्टोरी का इंग्लिश में अनुवाद करेंगे। यह स्टोरी class 12th UP board के पेपर में आ चुकी है। तो देखिए, इसके एक एक सेंटेंस को हम अंग्रेजी में अनुवाद करेंगे। इसमें काफ़ी बड़े सेंटेंसेस हैं इस स्टोरी में। तो देखिए, पहला सेंटेंस है, भारतवर्ष की प्राकृतिक बनावट बड़ी ही विचित्र है। सिंपल प्रेजेंट का है, सब्जेक्ट है भारतवर्ष की प्राकृतिक बनावट। जब भी बीच में की लगा हो, ये पूरा सब्जेक्ट है, यहाँ पर यहाँ तक है। अब देखिए, बीच में जब भी का, की या के लगा हो तो ये पीछे का पोर्शन ये पहले आता है। इसकी अंग्रेजी हम पहले बनाएंगे। प्राकृतिक बनावट यानी कि द नेचुरल बनावट यानी कि फॉर्मेशन, की यानी कि ऑफ, भारतवर्ष यानी कि इंडिया। प्रेजेंट का है तो इज लगेगा। बड़ी ही विचित्र यानी कि वेरी स्ट्रेंज, फुल स्टॉप। पूरा सेंटेंस होगा the natural formation of India is very strange. इसके बाद देखते हैं आगे, हमारी मातृभूमि के सिर पर हिमकिरीट है। तो देखिए, हिमकिरीट का मतलब है यानी कि बर्फ जमी हुई है, बर्फ रखी हुई है। हिमक्रीट की अंग्रेजी है, इसे हम सब्जेक्ट बना देंगे हिमक्रीट को snowy crown, snowy crown, snowy crown. अब देखिए, सिर पर है यानी कि सिर पर स्थित है। लाई मीन्स है, लाई ऑन। ये पूरा क्या है, हमारी मातृभूमि के सिर। ये लिखा है सिर और इसके बाद बीच में लिखा है के और हमारी मातृभूमि, तो इस प्रकार से आ जाता है। तो पीछे का पोर्शन पहले लाई ऑन यानी कि स्थित है, है यानी कि स्थित है, लाई ऑन। इसके बाद दा, देखिए सिर, सिर यानी कि हेड, के यानी कि ऑफ, हमारी मातृभूमि यानी कि अवर मदरलैंड, इसके बाद देखिए ये सेमी कॉलन लगा हुआ है तो हम सेमी कॉलन ही लगाएँगे। इसके बाद आगे, अंगों पर घने जंगलों के हरे वस्त्र हैं। इसका सब्जेक्ट है घने जंगलों के हरे वस्त्र और फिर लिखा है हैं। तो जब जो करता है वो Hindi वाक्य की क्रिया के पास में लिखा हो तो ऐसे में हम सब्जेक्ट बनाते हैं देयर. ऐसे वाले वाक्यों को हम देयर से अनुवाद करते हैं। देयर. अब देखिए there are means हैं, क्या है? घने जंगलों के हरे वस्त्र। बीच में के लगा है, पीछे का पोर्शन पहले आएगा। हरे वस्त्र यानी कि ग्रीन कॉस्ट्यूम्स, वस्त्र की कॉस्ट्यूम्स, के यानी कि ऑफ। और उसके बाद है घने जंगलों यानी कि डेंस फॉरेस्ट, जंगलों है तो फॉरेस्ट का बहुवचन फॉरेस्ट, एस जुड़ जाएगा। इसके बाद फिर सेमी कॉलन है, सेमी कॉलन लगाएँगे। सिंधु, गंगा, यमुना, नर्मदा, कावेरी, गोदावरी आदि असंख्य नदियाँ इसकी गोद में खेल रही हैं। तो ये पूरा सब्जेक्ट हो गया, आदि असंख्य नदियाँ यहाँ तक, यानी कि सिंधु, गंगा, यमुना, नर्मदा, कावेरी, गोदावरी जैसी असंख्य नदियाँ। ये हम बनाएँगे सब्जेक्ट। तो सबसे पहले हम लिखेंगे असंख्य नदियाँ यानी कि इन्यूमरेबल रिवर्स। इन्यूमरेबल मीन्स असंख्य नदियाँ की रिवर्स, असंख्य नदियाँ कौन सी, लाइक मीन्स की तरह। अब ये नदियाँ यहाँ से लिखेंगे हम, सिंधु यानी कि इंडस, कॉमा गंगा, गंगा, इसके बाद है यमुना, नर्मदा, कावेरी, कॉमा, इसके बाद है गोदावरी, आदि यानी कि ईटीसी। अब ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का है तो आर मीन्स है खेल रही, मुख्य क्रिया है तो प्लेइंग, इसके बाद देखिए, इसकी गोद में में यानी कि इन,
इसकी यानी कि हर और गोद में की आएगी लैप। हर इसलिए आया है क्योंकि मातृभूमि के लिए जो प्रोनाउन आएगा वो हर आएगा।
इसके बाद आगे देखते हैं, सोने की लंका इसके चरण प्रदेश में कमल की भांति चिर प्रस्फुटित है। तो सब्जेक्ट है सोने की लंका यानी कि गोल्डन लंका है यानी कि इज. अब सोने की लंका क्या है? चिर प्रस्फुटित, चिर यानी कि हमेशा के लिए, प्रस्फुटित यानी कि फल फूल रही है। फिर स्फुटित का मतलब है फल फूल रही है। तो चिर की हो जाएगी एवर और फिर स्फुटित की ब्लोसोमिंग। इसके बाद है इसके चरण प्रदेश में यानी कि ऑन हर चरण प्रदेश की हम लगा देंगे फीट केवल। और उसके बाद है कमल की भांति यानी कि लाइक लोटस। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर में पर्वतराज हिमालय पूर्व और पश्चिम की ओर अपनी दोनों बाहु फैलाए हमें अभयदान दे रहे हैं। तो देखिए उत्तर में यानी कि इन द नॉर्थ कॉमा पर्वतराज हिमालय यानी कि पर्वतराज की हो जाएगी द रॉयल माउंटेन, और कौन सा रॉयल माउंटेन? हिमालय। हिमालय का एच कैपिटल बनाएंगे। इसके बाद देखिए इसमें क्रिया है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है, रहा है रही है, तो इसमें इज लगेगा। अब मुख्य क्रिया क्या है इसमें देखिए, हमें अभयदान दे रहे हैं, हमें अभयदान दे रहे हैं, देना, देना की लगाएंगे हम रेंडर। देखिए रेंडर का मतलब है एक प्रकार से किसी को सुरक्षा देना, सुरक्षा प्रदान करना। और उसके बाद है हमें यानी कि अस, अभयदान यानी कि फियरलेसनेस, फियरलेसनेस।
यानी कि भय से मुक्ति। तो हमें अभयदान दे रहे हैं, पूर्व और पश्चिम की ओर अपने दोनों बाहु फैलाए। तो फैलाए यानी कि फैला करके, तो बाई स्प्रेडिंग, क्या फैला करके अपनी दोनों बाहु यानी कि इट्स बोथ, बोथ मीन्स दोनों बाहु यानी कि आर्म्स, पूर्व और पश्चिम की ओर,
की ओर यानी कि टूवर्ड्स,
पूर्व और पश्चिम यानी कि east and west. Full stop. इसके बाद आगे देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है बर्फ से ढकी पर्वतमालाएँ, विशाल नदियाँ, हरे भरे चारागाह, बालू की चादर ओढ़े रेगिस्तान, गहन जंगल, दिन में चिलचिलाती धूप तो रात में शीतल पवन, सबने भारतवर्ष को प्रकृति का श्रेष्ठ लीला निकेतन बना दिया है। तो देखिए अब इसमें बर्फ से ढकी पर्वतमालाएँ, ये कॉमा लगा हुआ है, तो इतने की अंग्रेजी हम पहले लगा लेंगे। तो बर्फ से ढकी पर्वतमालाएँ, बर्फ से ढकी यानी कि स्नो कवर्ड, जो पहाड़ों पर बर्फ जमती है उसे हम स्नो बोलते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा सफ़ेद होती है और जिसे हम जमाते हैं वो बर्फ़, उसे उसे हम आइस बोलते हैं। वो बहुत ज़्यादा कठोर होती है। स्नो कवर्ड और पर्वतमालाएँ यानी कि माउंटेन रेंजेस, बर्फ से ढकी पर्वतमालाएँ यानी कि snow covered mountain ranges, comma विशाल नदियाँ यानी कि ह्यूज रिवर्स, कॉमा आगे है हरे भरे चारागाह यानी कि green, G R double E N, green meadows, comma बालू की चादर ओढ़े रेगिस्तान यानी कि बालू से ढके हुए, सैंड कवर्ड रेगिस्तान यानी कि डेजर्ट्स, कॉमा गहन जंगल, गहन जंगल यानी कि डेंस फॉरेस्ट, कॉमा दिन में चिलचिलाती धूप, चिलचिलाती धूप यानी कि स्कोर्चिंग सन, चिलचिलाती धूप, और दिन में यानी कि ड्यूरिंग द डे। इसके बाद है तो रात में शीतल पवन यानी कि एंड शीतल पवन यानी कि कूल ब्रीज, और रात में यानी कि एट नाइट। सबने भारतवर्ष को प्रकृति का श्रेष्ठ लीला निकेतन बना दिया है। सबने यानी कि ये जो सब चीज़ें हैं ऑल बना दिया है, प्रेजेंट परफेक्ट है तो हैव बना दिया, मेक की थर्ड फॉर्म मेड, किसको बना दिया है? भारतवर्ष को, इंडिया को, इंडिया श्रेष्ठ यानी कि द बेस्ट, लीला निकेतन यानी कि रिजाइडिंग प्लेस, रिजाइडिंग प्लेस प्रकृति का, का यानी कि ऑफ, और प्रकृति की हम लिखेंगे nature, N A T U R E, full stop. तो देखिए पूरा क्या हो गया, शुरू से एक बार इसको अच्छे से समझ लेते हैं। बर्फ से ढकी पर्वतमालाएं, स्नो कवर्ड माउंटेन रेंजेस, विशाल नदियां, ह्यूज रिवर्स, हरे भरे चारागाह यानी कि ग्रीन मीडोज, बालू की चादर ओढ़े रेगिस्तान यानी कि सैंड कवर्ड डेजर्ट्स, गहन जंगल यानी कि डेंस फॉरेस्ट, दिन में चिलचिलाती धूप यानी कि स्कोर्चिंग सन यानी कि चिलचिलाती धूप दिन में ड्यूरिंग द डे। तो रात में शीतल पवन यानी कि एंड शीतल पवन कूल ब्रीज, और रात में की एट नाइट। इसके बाद सबने, सबने ऑल बना दिया है, हैव मेड बना दिया है भारतवर्ष को, इंडिया को, प्रकृति का श्रेष्ठ, अ, लीला निकेतन, तो का लगा है श्रेष्ठ लीला निकेतन की पहले आएगी द बेस्ट रिजाइडिंग प्लेस, का यानी कि ऑफ, और प्रकृति की आ जाएगी nature, full stop. Dear students, इस प्रकार से ट्रांसलेशन कंप्लीट होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है इसे लाइक कीजिए, चैनल पर यदि आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।